आप टीक्री बॉर्डर में इतना बड़ा बलके मैं काऊँगा कि इस तरह के धर्रे होते हैं उनमें आज तक इतना बड़ा का भी इस तहां की सेवा मिली ही नहीं अगर जरूरत है तो यह सूखा दूध है यहां पर पर सूपिंग शॉपिंग वाल निका हुगा मिनी बॉल का हुगा कि यहां पर सिर्फ चीजे दी जाती है यहां तब पैसे नहीं लिए जाते बीस पैसिफिक गद्धे हमने मंगवाए हैं जो नॉर्मल एक नॉर्मल साइज क का गद्ध होता है यह स्पैसिफिक हैं जो थोड़े मोते गद्धे हैं ताकि कमफर्ट में कोई दिक्कत ना है यह मिल जाती है जी पंदरा भी मिंट्र लांदे ने बहुत बटी सेवा खाल साही डाड़ा दिया एक दो ती चार पांचे साथ आड़ नौ दस आपके सामने में इना नो तांदर उस्लियाब्स यहां वागज से तो मौल टीम है जो मौल टीम है वो सब इसे लौनडरी ऑन यहां पर है और मैनेजिंग यहां पर भडब सिस्टमेटिकल तरीके द्से HOL की चीज़े वह साबीचिज़े उनको मैनेज करने वाले सब यहां Palm की होते हैं लेकिन यहां पर कोशिश की जा रही है कि किसी को भी कोई दिक्कत परिशानी ऐसी ना है। विदेश में भी कई सारी कंट्री तकरीबन तीस से एकतिस कंट्रीद हमें देख रही हैं और वो लोग अपना फीड़ बैक देते हैं और अच्छा या बुरा जो भी होता है आप हमें दीजे और खराब है तो हम उसको बेहतर करने की और कोशिश करेंगे। इस वाद खालसा ए हैं अब के सामने मेंने के लिए 10 वाशिंग मशीन हैं किसी रास हैं सब लगे हुए करने के लिए और इसी तो आर्प और यह पर यह शित्रीके तेपूर लाइन दाथी है यहां वाइस तके बहुत प्यूं पहुत ताकडी सेबा कर रहा है सारा जिन्ना भी तुसे देखोंगे ना दास्तों बीमेंट लागे दें बीमेंटा सांकतनों बहुत बदिया लोक का ना आप कहां से आए जिला कौन सा जिला प्ठंड आई तो आपको पंदरा मिनिट में आपको बॉशिंग सब होकर मिल जाती है जी अंदर सब चीज आपको अराम से मिल जाती है जी देखो जी इन अदा बहुत अन्वादा वी जिड़े है आज जी है सेवा कार देने ए हिंदुस्त प्जाब दे पहले उस चने है इननु सेवा रब बहुत जादे इननु तांदर उस्तियां बाग से जड़ी सेवा है बहुत बटी सेवा यह दुआई दे रहा है एक तरह की यह दुआएं दे रहा है क्योंकि पंजाब में थोड़ सा टिफिकल है जो लैंग्विज है उनका अब अंदर चलते हैं और अंदर का जो एम्बेंस है जो जो चीजे यहां पर खालसा एट प्रोवाइट कर आ रहा है शॉपिंग मॉल नहीं ऑनली मॉल जिसमें पैसा नहीं दिया जाता सिर्फ सेवा के लिए चीजे दी जाती है अंदर चलते हैं यह मैं आपको दिखाता हू तेगे टीकरी बार्डर जो डेट है वो इसमें दी होई है अला उन्डरी टीम का नाम लिखा हूआ है जो मॉल टीम है जो मॉल टीम है वो सब इहेरे लॉन्डरी टीम यहां पर है और मेनेजिंग पर बहुत सिस्टेमाटिकल तरीके से जो एक कौपेट कल्चर चलता है वह ब जो रोजमर्रा की जरूवत की चीज़े हैं जो पहते हमने आपको पहले दिखाई थी सिंगू बॉर्डर पे या घादीपूर बॉर्डर पे तो वह अलग अलग आ रहा हैं थी लेकिन यहां पर प्रॉपर एक सिस्टम एकरिटिकल तरीके से किया है तोथ पेस्ट है वाशिंग लम्हान पर चेज़ énormément ज्हों ठाएक मनें घाम होद लने जांना पूरोरा करने की शोड़ी चोड़ी छीज़ें यहां पर हैं इसमें और शिंपू ये यह सब वह चीज़ें जो आपको आपको के मालाद büyük यहां पर द्धाने पर बैठे हुए और लोग के लिए जरू अब बा बड़ों के लिए भी ये ग्लप्स है इधार ये ग्लप्स का पूरा सेक्षिं है ये माफ़लर्ज हैं अलग अरह देखिए सर्दी बहुत है तो लिए माफ़लर्ज का खात इन्दर्धाम करके इन लोगों सब चीर इदार रखी गई हैं और कौम बगएरा इसके अलावा देखि कि यहां पर मैं आपको दिखा दूँ तोड़ी सी लाइट कम है और लाइट कम होने की वज़े से शायद बहने हो पाए और देखें ड्राइए मिल्क अगर जुरूरत है तो यह सूखा दूध है यहां पर ब्राइग मिल्क पाउडर है ड्राइग मिल्क पाउडर आप इधर यह हीटिंग पैड है यह यह नीप पैड वगएर यह सब हैं डगों मैं आपको दिखा दूँ यह यह देगे अच्छा यह हॉट हॉट पैक है यह इसमें पानी भरके आप क्योंकि सर्दी बहुत है और बुजर्गों के लिए यह बहुत जरूरी है तो इन सब चीजों का खा अच्छी में जहां टैंपरेशर बहुत नीचे है और दिली की और आउटर की खास्तार पर जो सर्दी और ठंड है बहुत दादा होती है उस ऐसे में यह माने मैनेज करना लोही भी है बहुत अच्छे चीजिए लोही और गर्म भी लग रही है यह तो यह सब चीजे उनको औ अपने अपने कामें क्योंकि आज एक दिन बंद रखते हैं इस मॉल को आज यह बंद है बंद का मतलब यह है कि ऐसे बंद नहीं कि शटर डाउन है इस तरीके से बंद है कि अभी सेवा अभी इसको मैनेज करने के लिए सफाई के लिए और दूसर सिस्टेमेडिकल चीजे ल को आई एए आए देखिए देजर करके और भी सब चीजे हैं क्योंकि मैं समरता कि सिर्फ अंदर ही हैं यहां पर मैं बाहरा है तो मुझे और भी चीजे इधर नदर आई देखे बाल्टी वगएरा और सब इधर पैक्ट हैं सारी की चीजे जो चीजे खतम होती रहती हैं वह वो चीज़े आती रहती हैं चलिए देखिए बीर जी आया साथ में उन्होंने बोला कि और भी चीज़े हैं अब आप देखते रही है यहां पर कोशिश की जा रही है कि किसी को भी को दिक्तत परिशानी ऐसी ना है और बहुत मैनेश तरीके से सब जो देने वाले हैं चलिए आ आ गही है इदर थे अधिये गदे वगारा किशर्दियों का टाइम है और बड़ी बड़ी वहारी शी बात है कि यहां पर यह सब चीजे इदर मौजूद हैं इदर यह डेके सारी किसारी किसा और आई है जड़े और बाकिए उदर अंदर सारा सामाएं जा फैक है अब फिलो एक दम से एक दुनिया बाहर निकल कर आई टेंट है सर्दी है इसलिए ये टेंट लगाओ है हवा बहुत तेजी से अंदर ना आए तो मेरे खाल से सब चीजे जो पूरा मॉल का जो कंसेफ्ट है जो अक्सर आपने देखा होगा लेकिं सिवा का जो मॉल है वो भारत में अगर क नहीं टैंप्रेरी खुला है या चला है तो वो है सिर्फ टीक्री बॉर्डर पर और टीक्री बॉर्डर पर यहां पर जितने किसान हैं वो सब यहां पर आता है वो किसान किवल पंजाब के नहीं हर्याना का है वो भी दर आते हैं राजिस्तान के हैं वो भी यहां आते हैं टीकिरी बॉर्डर पर और क्या एंस से किसानों का आई एंग्री बॉर्डर पर मौजूध हूं हूँ और यह इतना बड़ा बड़ा शिल्टर हों आप तेख रहे हैं ना क्या वाकिशद है ये अपने आप में कमाल है शेल्टर हों अंदर से ये बहुत बड़ा है अब सुना है कि ये सिवा करने के लिए जो किसानों कि यहां पर धरने बाटए हूँ एक टीगरी बारटर पर टीकरी बारटर पर हम लोग माजूद अंदर चलते हैं देखते हैं क्या खास है इस शेल्टर होम में आईए देखे मुझे कहने की जरूरत नहीं है अपने आप में जो माहौल है वो खुद बया कर देगा कि ये शेल्टर होम के अंदर जो सुविधा है जो बहतरी है वो किस तरीके से है आप स्टीक्री बॉर्डर मे इतना बड़ा बलके मैं काऊँगा कि इस तरह के धर्रे होते हैं उनमें आज तक इतना बड़ा का भी इस तरह की सेवा मिली ही नहीं नौसों से उपर तकरीबन यहां पर लोग सो सकते हैं बहलाएं और पुरुश मिलाकर हमारे साथ एक सहाब है किया नामें सहाब आपका कुलबीर सिंग जी क्या देखते हैं इधर आप क्या देखने हैं वॉलिंटर जी तीम कॉडिनेटर हो जी दिल्ली टीम का मैं नौसों से स्टार्टिंग की थी कि हमने देखना था एक्चुली में इस चीज की जरूरत है तो धाइसो स्टार्ट करने बाद हमने जब देखा दो दिन के अंदर विदिन टू डेज हमारे पास कॉंटिटी इस चीज के वॉलिम बढ़ने लगा जो पबलिक है जो प्रोटेस प्रोटेस चीज के बारे में बिलकुल फिलकुल यह गदे जो लगा रखे हैं यह भी इस पैसिफिक गद्दे मने मंगवाए हैं जो नॉर्मल एक नॉर्मल साइस का गद्द होता है यह जो थोड़े मोते गदे हैं ताकि कंफर में कोई दिक्कत नाए सिराने लग हूए है कं अब कंबल एक्सट्रा ब्लेंकेट भी दे रखे हैं जिनको जुरुरत पढ़ती है ठंड का महोल चल रहा है जो उनको जुरुरत है उसे साफ से अमने इस अरेंजमेंट कर रखे हैं उसके अलावा ठंड का जो प्रकोप आप कह सकते हैं काफी बढ़ रहा है काफी हद तक बढ़ रहा है यह चीज ऐसी है कि हम कंट्रोल नहीं कर सकते सो जितना अपनी तरफ से हो सकता है वह बैस से बैस कर रहे हैं जैसे आप यह टेंटिंग और सिंगू बार्डर की टेंटिंग में देखो इस भी डिफ्रेंशेट है वहाँ पर नॉर्मल टेंट था यह यह आप देख रहे हैं हीटर बगएरा लगा रखे हैं हर जगा जगा पर आप यह चीज देख रहे हैं पूरे हॉल पर आपको सारा मलब सेकडों की तादाद में लोग बैठेंगे तो कोई दिक्कत नी है सीज में कोई परिशानी नी आई उनको कमफोर्टेबली यहां पर स् सीची टीवी का परबंद है आग से बचने के लिए उसका परबंद है ठंड से बचने के लिए गीजर का परबंद है नहाने के लिए पीछे बाथरूम तियार कर रखे हैं हमने लेडिस के लिए अलग सेक्शन बना रखे हैं जैंट्स के लिए अलग सेक्शन आप ने बताई हमने यह चीज तो पहले ही सोच रखी थी कि प्रॉब्लम आनी आनी है तो लेडीज के लिए यह सेक्शन पूरा पार्टिशन करके एकदम बिल्कुल सेपरेट कर रखा है ताके उनको रहने में कोई दिक्कत ना है जो यहां पे रह रहे हैं आप यह सिस्टम देख सकते हैं यह पूरा लेडीज का सेक्शन है यहां पे कम से कम 300-300 बैडिंग होगी लेडीज के लिए जो हमने एक्सेंडिबल रखी हुई है जरूरत पड़े तो हम उसको बढ़ा भी सकते है एकॉर्डिंग टू डिमांड जैसे डिमांड आई को सबसे बढ़ेगा यह तो यह चीज आप देखो यह सिस्टम उदर भी पूरा सेट है और उदर भी सेट है किसी को मतलब किसी चीज की परिशानी ना है यह पूरी कोशिश कर रखी है हमने चीज के लिए जो पाई जो लेकिन यहाँ पर आने वाला अनून है और उस स्क्राइटी का खास खया लग रखा गया है जो विमन फैक्शन है और जो मेल स्क्शन है वो अलग रखा आ है बहुत पाईटिकल चीजों को आपने दियान में रखी है बिल्कुल, बिल्कुल, यह चीज हमने पहले भी देख हुई है, फेस होती है, ऐसी चीज ऐसी प्रॉब्लम में आती है, बड कोशिश यह ही है, कि जितना हम इसको किलियर और ट्रांस्पेरेंट रख सकें, वो रख रहे हैं, जिसके लिए आप देखने हैं, सीसी टीवी भी बगाइदा टोकन दिया जाते हैं, टोकन पर बैड नमबर लिखा होता है, यह बैड नमबर है, आपका अपने जहां है, यही प्याराम कर रहा है, अपको आप कैसे अदाज़ा हैं, उनके आईडी कार्ट से आप करते हैं, बिल्कुल, कुछ अंदाजा ही लगाए सकते हैं, आईडी कार्ट देखके और यह चीज़ें, उनका नाम नमबर मेंशन करके, फोन नमबर उसी टाइम चेक करके, यह बंदा है, फोन नमबर इसी का है, जो भी है, यह बिल्कुल, जी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि इतना लार्ज स्केल में जो यह काम चल रहा है, कुछ करके आईडी देखी जाती है, आईडी के बाद एंट्री होती है, जो फोन नमबर दी जाते हैं, उनको कॉल करके क्रोस शेक किया जाता है, यह सही है या नहीं, कहीं किसी शराप्तित्त की एंट्री ना हो, और वबाल उसके उपर हो जाए, उसको एवोइड करने के लिए, ब क्या को, पाद्री रखा गया है, पर जानी करने के जाता है, श्रुंक इसको पर समयकुे सीने जाता है, और लिए जाता है, फमाल भीतित्टत की में, कुल करदानके कि हमने की।